बहुत मैनत लगते है दोस्तों इस काम के लिए इनको पलटना खीचना और खीनारे तक ले के आना डार्क कलर की से नीले रंगी जो जीन्स पैनी हुई है कि असलाम आलेकूं नमस्कार स्रियकाल दोस्तों मेरे नाव आश्यू मेली के मैं गोता खुरू पटेला पंजाब से तो आज मैं किसी इंफॉर्मेशन के थुरू यहां पर आया हूं हमारे को आई थी जिसके अंदर बताया क्या है कि हर्याना इस्टेम बाले के अंदर हम के बारे में आपके में बताना करता हूं कि मैं जंसुई है टांगरी नदी जिला अंबाला हर्याने के अंदर खड़ाओं और यहां पहली ब्रेट डैडबोडी उसके बारे में आपको बुलिया जानकरी बटाओं को पैली डैडबोडी है उसने लक्ष कोजी का कच्छा पैन पैरों के अंदर स्पोर्ट बूट है का लेंडे करों के अंदर और उसके उपर एड़यान बना हुए तो तलिय के निच्चे रहों वाइट कलर का दिखरा है तो पहली ड़ोट पोड़ी दोस्तों यहां पर पढ़ीं फिर बता रहा हूं आपको जंसुई है ठांगरी मेरे पूरी डिटेल और पूरी जानकारी प्रवाइड करूंगा तो मैं फिर बताना जाता हूं पहली डैड़ बोड़ी यहां पर पढ़िए इसकी जो फोटो है अगर इसकी फोटो कर रहा हूं अगर इसकी फोटो चाहिए तो मैं आपको प्रवाइड कर रहा हूं तो चली दोस्तों अपने सफर को जारी रखतें आगे जो परली तरफ की जो डैड़ बोड़ी यह वहां पर क्या क्योंकि मेरे पास आज कोल आई भी है काफी दिनों के बाद सब्सक्राइब करें आप वीडियो पड़ाओं इनके बारे पता करो कौन है कहा के इनके घर पर ही बार को डूंड़ो तो इसलिए हमने आज फीर अपना सफर हर्याने की तरफ कूच कर दिया अमबाले जिले में उसके बाद में कुछ शेतर जिले तक जांगा तो चली दोस्त अब तो दोस्तों इसकी बैक सेड़े पहुच चुके हैं तो दिखाते हैं कैसी डैड़ बोडिय क्या है कोन हमें भी बता नहीं है लेकिन हमारे पास जो है ना फोन आते हैं नोन नंबरों से उन नंबरों को अभी उजागर नहीं करते हैं लोग देखते नहीं है लोग होते नहीं है वह सब चलते हैं लोग देखते नहीं है लोग होते नहीं है वह सब चलते हैं लोग देखते हैं को मच्छी बगड़ने वाला ला आता है कोई खेत वाले निकलते हैं कोई वैसे रागेर निकलते हैं कोई समान फैकने वाला भी निक अब दर्दान देको मच्ची वाले देख्वादू मच्ची बगने है यार मिल्डी है गोई नहीं नहीं वेल रहीं आज बोली निगोई मच्ची है गोई आलक बेट आजनी कीकिश हम कुछी देख्व यहाँ यहाँ पर यहाँ रचड़ोडी पड़ी है दोस्तों इसने नीले रंग की जिन्स वाली और सपैत चकदार ड़ी कभीश यारी मैंको लड्की लग रही है कंड़की रुक है आज आझाझा हुआ हाहा है तो दोस्तों यह त colonial कोई तो कोई टो सो ये भीटारी ये एक कि यंग ज्वान लड़की है तो दोस्तों एक डाढ़ मोर्डी देखू परनी तरफ जहां पर पाणी फ्रंट से निच्छे बढ़ता है जंसु यह टांगरी नदी के उपर एक डैट बोड़ी बैक सैड यहां पर बिचारी एक यंग जवान लड़की बिल्कुल नो जवान अच्छी खाते पीते घर की साफ सुत्रेक का लगी बिल्कुल साफ रंग की लड़की प पैंट पैंटे हुए आगे फ्रंट वाली पोकेट भी है और चेक दार निली और सपैद रंग की निली और वाइट की डबी वाली चेक दार इसने कमीज बनाई इसके उपर डबियां बड़ी हुई है तो दोस्तों मैं कोशिश करता हूं इसकी बाकी निशानिया देखने दे को अज़े से गश्यां पूरी देखा लूंग है काफी दिनों के बाद आये हुँ तो यहां के जो लोग होए है लोकल कर्णें में से जुड़े हुए है मेरा यूट्यूब चैनल में यह हमारा बताना हमारे नाम नहीं बताने लेकिन नुषके में नुषम को दूटे और इसकी पूरी में सेल आङ़क में था हूँ है अगर किसी मेरे भाई को इनकी फोटके यह उते हैं लावर के मीर nadaşरा मैं और लोग है अपको तो दोस्तों इसके एक सज्जे हाथ के अंदर लाल रंग का खंबनी जिसको बोलते हैं धागा वह भी बंदा हुआ है बाकि मैं इसको डैट बोडी कोशिश करता हूं किसी तरह सब्सक्राइब करता है कि अधर कुछ मिल जाएंगे मिल सकता है कि लड़की ज्यादा उमर की नहीं लग रहे हैं कि लड़की कम उमर की लड़की है कि हाथ में लाल रंग का दगा बना हुआ है कि बहुत मैनत लगते है दोस्तों इस काम के लिए इनको पलटना खीचना और खीनारे तक लेके आना डार कलर की से नीले रंग की जो जीन्स पैनी हुई है ना कान में भी दिखनी रहा क्योंकि बोड़ी को सीड़ा करना बहुत मुश्किल हो रहे है आस बहुत वारी है तो दोस्तों में विश्तार से बता देता हूं कि फिलाल दोर पर हमें इसके शरीर पर कोई ऐसी कोई निश बताने चाहता हूं इसने चैक दार निले रंकी डबी वाली कमीज डार की बिल्लों डार्क रंकी निले रंकी तो पहना हो गाड़े पहनकी है, और निले रणकी इसने बीच की पहते हैं, बिलकों गूड़े डार्क तानी पहन्ट से एक निले रखनी है, जो कंडिशन है लगई हैं जो व्लौ पर देखने के लगई है, दो दिन से लेकर छे दिन के बीच के जाधे फिस्या नहीं है, 7 हो सकते ह वह लग रही है इस तो पर इसकी क्रणिशन इजनी चार से लेके शाथ दिन पुरान यह बोड़ी है और बोड़ी किसी यंग जवान एक लड़की लग रही है इसने ऐसे करके बाल को बान्द के उसके उपर एक लाल रंका जो बैर रबड़ बैंड होता है वह बैंड इसने फिलाल तोर पर कुछ नजर नहीं आ रही है पर एक बात जो मैंने नोट करिंग लड़की यंग जवान है यह यानि 20 25 साल के सुपर जाता हुमर की लड़की लगनी रही है जो फिलाल की कंडिशन लग रही है तो दोस्तों इसके बारे में मैं फिर वार वार बोडर को जानका पूरी जानकारी होगा वीडियो के आंते में दूँगा तो चली दोस्तों में अपना पहले आगे का सफर पूरा करते बाकी बाते हम वीडियो के आंते में करेंगे कि क्या देख रहे हैं तो फाइनली दोस्तों हम स्टेंप डले माजरे पोच चुके और अब यहां देखते हैं कोई ड़ी है यह यह पर बढ़ी देखता है किते हैं तो दोस्तों देखो डले माजरे पोच के तो यहां पर बिल्कुल गला सड़ा है अल्फ नंगा है सरीर के उपर कोई कपड़ा नहीं है और हला देट बूडी के बहुत ज्यादा खराब हो रहे मतलब ड़ी लगालों कम से कम भी ज्यादा नहीं क्या सकते तो आज मेंसा संफ देने के लिए यहां आगे हम बैक काईड़ते हैं तो मैं जब आता हूं नहीं चीजे देखता हूं जैसे जुते चपल कपड़े इन चीजों से बड़ा दिल दुखता है इंचे जो देखने के बाद में कितना गल्द कच्रा अब बताओ जैसे अब मैं यहां पर आया हूं हो सकता है इसके निचे को ड़ेट बोड़ी पड़ी है उसका कते ही नहीं पता लगे क्योंकि कुछ लोग परिवार ऐसे होते हैं जिनके नहरों के अंदर डूब जाते हैं जो भर्तगर किरतकूर नंगल आनत परसाइब रोफट मरिंडा उतर डूब जाते हैं तो लोग उतर ही डूणते रहते हैं लेकिन की डाट पूड़ी है पानी के बाउसे कई वार बहुत दूर आ जाते हैं इसके बारे में आपको वीडियो गंत में जानकारी जरूरते हूंग इसका कारण क्या है आज पहले मैं कुलीट कर लेता हूं तो यह इसका दो दूसरा पॉर्शन उसमें भी देख लिए यहां पर टैड़ बुड़ी है इसका तीसरा पॉर्शन जो बैक तैड़ है वो देखते हैं मागे लोगो की सुविधा के लिए हमें देख़े जगा जगा पर आशिमली गोता खोर टीन है हमने जगा जगा अपने नंबर लिख रखे ताकि लोगो इनके इनकी सुविधा जो है वो मिलती रेंका जो लाव है नंबरों को मिलता रहे हम इसकर के हमने पूरे हर्याना- दोस्तों इदर आजीराजीब जी सामने ये इस सेड़ की जो बैक साइड है दिखाते हैं अधर देख सामने यहां पर फिलाल तोर पर कुछ यहां पर कोई डैट बोड़ी नहीं है तो तीन डैट बोड़ी आज की मिली है तो लोग उनको मैं विस्तार से पता हूँ तो आप वीडियो के अंत से जरी बुड़े ना तो चलि कॉन है किस तरह है इसको पूरव विस्तार से जरूर जो पहली डैट बोड़ी है उसने काले रंकी पैंट लक्ष कोजी गांटरवीयर जो लाल कलर से लिखा हूए आपका और काले रंकी बैटर लगी और डब्या वाले उसने शर्ट कमीज पैननी हूँ यह जो पहली जो है जाकता है उदर हार्याणां फिर दूसरी डाड़ी भीए हम जो पूस पॉनी के बैक सड है तो वहां पर दूसरी डाड़ी मिलते है जो एक महिला एक लड़ी की डाड़ जिसकी उम्मर तक करिबन जो हमारा को देखने के अंदर लगई ठार से लेकर पचीच साल के बीच विस कि कि अब इस लड़की की हमारे को लग रहा है यहां अब इस लड़की का बिलकुष साफ सुत्रा लग रहा है डैड़ जो में लग रही है चार से लेकर आट देना चार से और हाथ के अंदर पीला और लाल रंकी एक दागा बंदा इसको कहते है खंबनी वह बंदी हुई है निले रंकी इसने जिंस पहान रखी है डबी वाली इसने कमीज पहान रखें नीचे अंडर्वेर बन्यान भी हो मैं नहीं पता किस कलर का है लेकिन जो उपर जो कमीज है वो डबी वाली निले रंकी कमीज इसके उपर सपैद रंकी डबियां बनी हुई है और ये डड़ बो डीवी जंसुई हैट टांगरी नदी के बिल्कुल बैक साइड जिला हम बाला हर्याने के अंदर है उसके बाद जो हमने अगला प्रसफर तैय किया है उसके बाद हम कुर्च जिला कुर्चेतर अंदर एंटर होगे वहाँ पर डले माजरा एक गाउन है डले माजरा इसाथ नजदीक ठोल लगता हो जिला कुर्चेतर हर्याने के अंदर पढ़ता है वहाँ पे डड़ बोडी मिली है जो स्रीज से हल्फ नंगा है जिसके सिरीपे मारा कोई कपड़ा चालिस से लेके फचास साल के बीच की उमर है तो यह ड़ड़ बोड़ियां पड़ी-पड़ी हर्याने के अंतर रूल रही है तो दोस्तों अब आ जाते हैं लाश्ट के मुद्धे पर सबसे पहले सीज़ बताना चाहता हूं अगर इनके बारे में कोई जानकारी या फोटो होता है दार्मिक होता है तो आप उस मुद्धे के उपर आ जाते हैं दोस्तों अभी हाली के अंदर तीन दिन पहले हैं गुजरात के अंदर एक बहुत बड़ा असावज इसके अंदर 141 लोगों की मौत होगी और एक पुल टूटा है जो रस्ते वाला जूलता पुलता जो बाते सुनके 141 लोगों की मौत नहीं होनी चाहिए यह मतलब मौत का एक कतली समझाल किया गया जो इसको लोग हुआ यह आप इसको कहा दो आप यह राजनीती की वेट चड़गे या किसी की वेट चड़गे यह रभ जानता है यह आप भी जानते हो तो यह समझाल मेरे साब सब्सक्राइब करते हैं उसको सही तरीके से जाच पड़ताल होती सरकार उसके अच्छी तरह नुमाइंदे रखती तो शैद उन लोग की जान बस सकती थी वो जानने लोगों को दिख रही है क्योंकि वो मेडिया उसको दिखा रहा है कवरीज कर रहा है मेडिया समाज दिख लेकिन आज आपको एक कड़वी सच्चा ही बताता हूँ हमारे इंदुस्तान के अंदर जो नहरे हैं दरियां नहरे गंगा जमना नाले हैं इनके अंदर रोज के दाइसो तीन सव आदमी रोज डूब के मरते हैं आपको पता है नहीं पता होगी सिर्फ पंजाब हर्याने के जो आकड़े हैं रोज के पंदरा से बीस पचीस बारा यह रोज के आकड़े जो डेड़ बोडियां नहरो के अंदर मिलती है लोग मरते हैं इसका आकड़ा आपने उठाने जिपनेट जर्नल पुलिस नेटवर एक वैससाइड है वहाँ पर जाना जिलेवाइज नाम डालना आपको पता लग जाए दिल्ली में हर्याने में पंजाब के अंदर कितनी डाड़ बोड़ी है रोज नहरो से बरामद होती है आपको पता लग जाए ना खड़ूगा तो जो चीज़े आपको बढ़ी करके दिखाई जाती है वो नजर आती है लेकिन बरिक्षी के अंदर जंगल के अंदर जंगल के अंदर जिनकी मिट्टी में दफन कर दिया वो आकड़े किसी को पता ही नहीं है लेकिन हमें वह दिखता है जिस चीज को हम दिखाया जाता है समाज देखता है मिडिया के अंदर उसको उचाला जाता है यह चीज़े लेकिन यह चीज़े कभी किसी यह कुण है यह लोग कैसे मरते हैं मडर करके गेरा गया यह किसी हाथ से की सिखार हो गए यह नाते भी डूब गए तो यह चीज़े जो एक जाच का विश्य यह भी आज तक जाच नहीं हुई है कि मैं आपको ढरा नहीं रहा हुँ अबी कभी आप में मस सोचना कि आश् tremendously कर लिया यह दोस्तिय हैं यह हमारे देश का जो सिष्टम है वो आ रहा है चार आजिमेंकर बढ़ां उनको टांग दो कगा और सारा काम खेल खतम, उसकी जाज किस तरिक्के से कभी आज तक सामने नहीं आई, और मैं जो यह बक्वास कर रहा हूं, शयाद यह मुद्दा भी आपको पास चार या पास दिन चलेगा, पास-दस दिन यह न्यूजे चलेगी, खबरे चलेगी, उसके बाद यह भी फलोब हो पास दिन चलेगा, पास दिन चलेगे, पास दिन चलेगी, आज तक आपके सामने कभी नहीं आई गी, यह जो पागल सा अदना सा आदमी खड़ा, शयाद इकल को आपको नजर ना आए, कल शयाद यह ना बताने वाला हो, पर मेरे लावा शयाद कोई इश्वर अल्लाव वाय दोस्तों जात पात धरम, इन चीजों को छोड़के, इस से उठके समाज के लिए कुछ है, ऐसा काम करो, ऐसी आवाज उठाओ, कि यह जो हाथ से यह जो चीज़े हो रही है, इनके उपर लगाम लग सके, किस तरह हमारे देश को बचाया जा सके इन चीजों से, तो इसके लि मांगता हूँ, तो मैं आज का वीडियो खतम करने से पहले जाए, एक बात जरूर बोल लुआ, मैं हर चीज़ को मानता हूँ, हर दरम को संबान देता हूँ, आज मैं एंडिंग के अंदर यही चीज़ मैं बोलने जा रहा हूँ, जैसी आराम, रादे रादे, गोड ब्लेस यू, वाय गुर्दा खाल्चा, वाय गुर्दी फते, ला इलाह इल्लाला महम्मद रसूल्ला, सल्लालाहू आले वे सल्लम, तो अल भी देता हूँ, आज के वीडियो जैए, जैसी तीत लड़का, नो जवान जो रात के टाइम, तरीबन तीन बज़े नहर के अंदर, मुल्स के वीडियो जाइम, वीडिर दो अंदर, वीडियो जवान शेंद सल्लामद देता हूँ, आज के वीडियू